बच्चो कल भी हमने 8.4 एक्ससाइज की कुछ क्ये थे और आज भी कुछ अलग क्यूस्टन है यह क्यूस्टन आपको जो है एक्ससाइज 8.4 में मिलेंगे नीची तरफ क्यूस्टन क्यूस्टन पेधाय जहांको जांसे आपको निलाओं開始 मुंझेगे प्लक्राशन है यह संध क्यूस्टन थिखान को से अपॉन प्लस साइने प्लस वनып प्रस साइने अपन ओ एकवल टू-टू सेके यहां प्रूफ करना है एक इसके बराबर दो प्रूफ करना शिर्फ्ड घरना है भुल करें इसके ग्रव इसके पो से एक परृष sentence साइने अपन ay полayer यहां देखिए आपको मुने पहले बता या ना बहुता आरे हैं जब भी कोस्नों को हलक हलक हम कुछर्ट आले तो मोश्टली साइन कोस के पदमाही तोड़ करने कोस्नों करते हैं यहांब पर साइन कोसा ओरी है ठीक है इसलिच देखो, यहाँ पर हर बराबर नी तो Coast multiply करके फ़रे आजबके तो च्रोस multiply करेंगे कोस में करेंगे कोस स्कोलारे कलस् one plus sine गुणा one plus sine में करेंगे तो one plus sine कहोल स्कोलार और अपल इन दो में की multiply घराowers-DC इन्टो one plus sine इसा नबढ़ा बड़ा, cos² A, 1 प्लस sin A का whole square, जैसे कि A प्लस B का whole square खोलते हैं, ठीक उसी प्रकार, 1 को A माल लेंगे, sin को माल लेंगे, B, तो 1 प्लस sin A का whole square, प्लस स्क्क्वार, था नोगर, तो 1 का स्क्राइर, बने देगा, प्लस साइन का स्क्क्वार, स्क्वार अ प्लस 2AB, यानिकि 2 into A1 into साइन, यानिकि 2 साइन गा का, A plus B के थे होले स्का इसका फॉर्म मुला, आप हुआ और है ऑज ए इन्ट्रवाइब प्लूस साइं है थीक्या आगे चलेंगे बराबर तो और एक प्लुस स्वारव प्लस साइं स्कुर्ड देकर साइं स्कुरह चीटा प्लस न तुट है तो साइं स्कॉराव प्लस कुछ कर एगर टुन Ale 1, plus 1, plus 2 sin A, upon, POSE A into 1 plus sin A, equal, 1 plus 1, 2, 2 plus 2 sin A, 1, plus 2 sin A, upon, POSE A into 1 plus sin, बड़ा, 2 common हैं उपर, common लेंगे, तो यहां बचेगा 1, plus, यहां बचेगा sin, upon, POSE A into 1 plus sin, 1 plus sin A, 2 की multiply में हैं, और 1 plus sin A, cos में बचेगा, बचेगा 2 upon cos, 2 upon cos का मतला है, cos का अपोईटिदी हम करेंगे, तो हो जाएगा sack, यानि कि प्रूफ हो जाएगा 2 sack A, यह हो जाएगी, right hand side, ठीक है, second question है, जिसमें लिया है, sin theta minus 2 sin cube theta upon 2 cos cube theta minus cos theta equal proof करना है, tan theta, ठीक है, और tan theta के प्रावब proof करने के लिए, tan क्या होता है, sin upon cos, यानि यह उपर से sin को मनाना चाहिए, और निचे से cos, left hand side करेंगे, सवाल को हल करेंगे, left hand side axis लेंगे, sin theta minus 2 sin cube theta upon 2 cos cube theta और minus के cos theta, बराब, sin theta देखो, यहां से common लेंगे, यहां बचेगा, 1 minus 2 sin cube, यानि तीन घात है, तो एक घात यहां से sin common आगे, तो यहां बचेगा, sin square theta, अपो, यहां से cos common है, cos theta common लेंगे, तो यहां बचेगा, 2 cos square theta, यहां 2 खात बचेगी, एक cos जहां हमने common लिया है, और minus, यहां बचेगा, अब देखो, sin upon cos क्या होता है, 10 होता है, यह 10 हमारा बढ़ना होगा है, यह इस से divide, और divide कैसे होगा, यहां sin है, और यहां क्या है, cos, यह तो हम sin को cos में तोड़ देंगे, यह cos को sin, तो हम यहां sin square को cos square को पुदमें देखोंगे, और sin square होता है, 1 minus cos square के एक बचेगा, sin square को हम यहां लिखेंगे, 1 minus cos square, बचागे, sin theta into, 1 minus 2 sin square, और sin square को हम यहां लिखेंगे, 1 minus cos square theta, अपो, नीचे आइटी जैसे रखें, cos theta into, 2 cos square theta minus 1, बचागे, sin theta into, 1 minus 2 की multiply करेंगे, 2 कम दो, और minus minus, plus, 2 cos square theta, बचे, cos theta into, 2 cos square theta minus 1, बचागे, देखों, यहां 1 minus 2, तो बचेगा, minus 1, तो, sin theta into, बचेगा, minus 1, इसको पहले रखेंगे, 2 cos square theta, यह घटकाएंगे, minus 1, और बचे, cos theta into, 2 cos square theta minus 1, अब यह सेम है, sin की multiply में है, और यह cos की, तो यह divide हो जाएगा, खट जाएगा, और sin theta, कौन cos theta होता है, tan theta, यह proof हो जाएगा, यह हो जाएगा, इसकी right hand side, और एट जाएगा, ठीक है, next question, question 3, हमें सिद्ध करना है, sin a plus cos a, whole square plus, cos a plus, cos a, whole square, बराबर सिद्ध करना है, 7 plus, 10 square a, plus 4 square a, यानि कि, इस side के equal, हमें यह proof करना है, यह sin cos a, cos a, और यहाँ पे है यह tan quote, जो हमें प्रूफ करना है, तो left hand side लेंगे, अफ़ल करेंगे, और left hand side लेंगे, left hand side है, sin a plus cos a, whole square, तो sin a, plus cos a, whole square, plus cos a, plus cos a, whole square, बड़ा, यहाँ, a plus b, whole square, इस side, sin a, plus cos a, whole square, खुल लेंगे, और cos a, plus cos a, यहाँ, तो sin a को a, और cos a को b, मानते हुए, इसका whole square खुल लेंगे, तो ज़िएगा, sin square a, plus cos a, square a, plus two sin a, और into cos a, फिर आगे है, plus, cos a, plus cos a, whole square, तो ज़िएगा, cos square a, plus cos square a, plus two cos a, into sac a, equal, sin and cos a, a दूसरे के अपोजिट होते हैं, जब भी है multiply माएंगे, और घात सेम होगी, तो यह कटके, एक आगे, ऐसे cos and sac भी, कटके कितना हैगा, बनाएगे, तो एकम दो, और यहाँ भी तो एकम दो, एक बात हो, sin square a, और यहाँ पर जड़ा होगा है, cos square, तो sin square plus cos square, equal to one, तो sin square plus cos square, equal to one, plus, हम यहाँ भी तो एकम, दो, इसका पहले देखनेंगे, plus, दो एकम, दो, plus, अब बचे हैं, यहाँ cosac, और sac, तो हम यहाँ से cosac का formula आएगे, cosac square होता है, one plus cos square के बराबर, तो one plus cos square a, plus, sac होता है, one plus tan square a के बराबर, जोड़ेंगे, एक plus दो, तीन और दो, पांच रिख छे हैं, और एक, साथ, तो साथ, पलस tan square, plus cos square, plus tan square a, plus cos square a, यह हो जाएगे, right hand side, भाइच चास, यह सिद्ध, next question, question number four है, सिद्ध करना है, one plus sac a, upon sac a, equal sin square a, upon one minus cos a, तो इस question को, हम दोनों side से हल करेंगे, यानि कि, left hand side की value निकाल लेंगे, उसके बाद right hand side के दोनों equal आईगे, left hand side लेंगे, तो हल करेंगे, left hand side equal to, one plus sac a, upon sac a, सोद्ध करेंगे, तो सभी को, sign course के पुद्ध में तोड़ करेंगे, question को हल करते हैं, पारवर बता जा रहा है बच्चो, यहाँ sac है, यहाँ भी sac है, तो sac को लिखेंगे, one upon cos, और यहाँ लिखेंगे, one upon cos, तो one plus, तो यहाँ लिखेंगे, one upon cos a, upon, यहाँ one upon cos a, solve करेंगे, cos की multiply one में करेंगे, तो जा, cos a, plus one, upon cos a, upon, one upon cos, यहाँ भी, इस सेंक्य के बटे में, cos a है, और यहाँ भी एक के बटे में, cos a है, यहाँ बचे गा, one plus cos a, upon one, यहाँ बचे गा, cos a plus one upon one, और one को upon में डिखेंगे, तो यह जाएगा, one plus cos a, इसकी value होगा, इस लाट हैं सेट की, अब हम राइट हैं सेट की value भी निकारें, तो सेट से इसको पूफ करके, तो यह साएग की value एक बचेंगे, सेट इसकारें सेट है, साइन स्क्वाइर ए, upon one minus cos a, देखो, जो हमें जो, अब value लानी है, वो लानी है, cos ने, यहाँ यह साइन है, यह तो cos है, यह है, साइन, साइन स्क्वाइर को, cos के पूफ करके, लेखेंगे, one minus cos square a, sin square होता है, one minus cos square a, upon one minus cos a, बराब, अब देखो, यहाँ one को one का square मान सकते हैं, और यहाँ फर्म लाएगा, a square minus b square, यहनिकि, एक बार a plus b, into a minus e, तो एक बार one में, cos a जोड़ देंगे, into एक बार one से cos a, भटा देंगे, और अपन, one minus cos, one minus cos से, one minus cos से, divide हो जाएगा, बचेगा, one plus cos, यह सिद्ध हो, पुरूफ, left hand set, right hand set, दोनों की value, equal हो चुकी है, यह सिद्ध हो चुकी है, next question, question 5 है, सिद्ध करना है में, cos a, minus sin a, into, sac a, minus cos a, equal, one upon, tan a, plus cos a, इस question को भी, हम left hand set, और right hand set, दोनों की value, equal दिखा कर, सिद्ध करेंगे, जैसे question उपर, question बर 4 किया है, left hand set लेंगे, और question को हल करेंगे, left hand set है, cos a, minus sin a, into, sag a, minus cos a, equal, ये cos a, cos a, cos a को लिखेंगे, one upon sin, minus sin, into, सैक को लिखेंगे, one upon cos a, और minus cos a, equal, solve करेंगे, sin की multiply करेंगे, तो one minus sin square a, upon sin, into, one upon cos, यहां cos की multiply करेंगे, तो लिखेंगे, cos a, अब, देखो, यहां cos a है, यहां है, cos square, तो इसकी एक घात, cancel जाएगे, यहां sin a है, यहां sin square, तो यह भी इसकी एक घात, cancel जाएगे, कि यह, divide हो जाएगे, तो यहां बचेगा, एक sin, sin कट जाएगा, square है, यहां पर, sign बचेगा, तो sign a, into, यहां बचेगा, एक cos कट करके, cos है, तो राठेंड सैड की वाले हो गए, sign a into, cos है, अब, राइट हैंड सैड लेंगे, राइट हैंड सैड है, हमारी, one upon, tan a, plus, coat a, sign a, बचेगा, यहीं पर, sign cos के पुदब में, लिखेंगे, one upon, sign को लिखेंगे, sorry, tan को लिखेंगे, sign a upon cos, plus, coat a होता है, cos a upon sign, equal, solve करेंगे, one upon, cross multiply करके, अलसे में इको लेंगे, sign a, multiply sign में करेंगे, sign square a, plus, cos की multiply, cos में करेंगे, cos square a, upon, sign a into cos a, और यह upon के पुदब में आखाँ जाएगा, multiply में, sign square plus cos square कितना होता है, one, और sign a into cos a की multiply करेंगे, one में, तो यह जगा, sign a into cos a, upon, sign square plus cos square, इसकी वाल लिखेंगे, यह upon, तो यह नहीं कुल मिला के बच्चे गा, sign a into cos, यह होगी, right hand side की value, जातो left hand side की value भी, sign a into cos से आई है, तो यह प्रूफ और यह प्रूफ और यह प्रूफ वाल और सिद्धू हो, अब question number next, 6th question, 1 plus 10 a upon 1 plus quote a equal है, 1 minus 10 a upon 1 minus quote a का whole square, equal है 10 square a के, इस question में, हमें इसकी value भी 10 square के बरावर, पूफ करनी है, और इस संखे की value भी 10 square a के बरावर पूफ करनी है, तो पहले हम इसको लेंगे, और एद 10 square a के बरावर पूफ करनेंगे, यहा से लेंगे left hand side, ठीक है, यहाँ 1 plus 10 square a upon 1 plus quote square a बरावर, one plus ten square होता है sack square पुर्म रही upon one plus court square होता है cosack square के बराबा equal sack square sack को लिखेंगे one upon cos square a upon cosack को लिखेंगे one upon sin square a sack होता है cos complete और cosack होता है sin complete अब multiply करेंगे बाहर की बाहर under की अंदर sin square गुना एक में जब लगी तो यह जगा sin square a upon cos की one की multiply cos करेंगे तो cos square a और sin square upon cos square sin upon cos होता है tan तो यह जगा tan square a यह जगी हमेरी right hand side अब अब question को यहां से लेंगे अब दोबारे इस question के ले रहे है one minus tan a upon one minus coat a का whole square बराब देखेंगे यहां तो tan है यहां coat है और हम प्रूफ करना है tan तो लिखेंगे one minus के tan a upon one minus coat होता है tan का अपूज़ तो लिखेंगे one upon tan a और इसका whole square equal one minus tan a one minus tan a upon tan a की multiply रहे है तो लिखेंगे tan a minus one tan a minus one upon tan और इसका whole square देको यहां है one minus tan a तो यहां है tan a minus one और अपुण में है tan a तो इसकी multiply का जाएगी उपर जाएगी one minus tan a इस dengan multiply your influenced time daí one minus tan a इसमें तो यहां से हमने लिखेंगे one minus and two and one minus and ten and our minus and and then a minus one upon then a minus one और इसका होल स्क्वार अधाने मैं से तैने मैं स्वार करेंगे तो यह हो जाएगा पलस के टैन स्क्वार जो जाएगा हमारी राइट हैंड साइड यह पुरूफ हो जाएगा कि आज सुड़ों में इतने बच्चों अनुपर योग चाप्टर नमबर नाइन परे स्टार्ट करेंगे